जैहिंद नमस्कार गुडिनिंग सुपसंधिया स्वागत है आप सभी का टार्गेट आन पर उत्तर प्रदेश पुलिस कॉंस्टेबल की त्यारी कर रहे हैं सभी अभ्यरतियों को मैथमेटिक्स के डेली डोज के अंतरगत आज नौवे दिन मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूँ यहाज नौवी क्लास है मैथमेटिक्स की आपकी परिच्छा धीरे धीरे आपकी समीप आपके नद्दीक आ रही है प्रेसर और तनाव भी आपके अंदर बढ़ता जा रहा हो होगा इस दोरान जितने कंसंट्रेट होकर जितना ध्यरे रहा करेंगे उतना ही वहतर रिजल्ट और अंजाम आप अंद्धक प्राप्त करेंगे हम सभी पुरी टीम की माध्यम से आपको तैयारियों आपकी तैयारियों में लगातार कमिटेड होकर अपने हिसाब से अपने इसका हमेशा से रिकार्ड रहा है जैसे मैं डेली आपको लाइब मैथमेटिक्स के अलग-अलग कॉंसेप्ट पर यमसी क्यू बेस्ट मॉक एनालेसिस टेस्ट कराता हूं आज वह सेसन नहीं है लेकिन उन सबसे बेहतर और उन सबसे इंपॉर्टेंट यहां पर आज एक सेसन है जो कि प्रिवियस एर एक्जाम पर बेस्ट है इस पूरे सेसन में एक सिप्ट के आए सभी मैथमेटिक्स के प्रसन आज आज आप कबर करेंगे जब भी कभी हम किसी प्रद्योगी परिच्छा की त्यारी करते हैं तो प्रिवियस एर का जो कुष्चन सेसन होता है या कुष्चन का जो करिसन होता है या कुष्चन की जो एनालिसिस होती है वो आपकी त्यारी में एक महत्पूर कड़ी होती है हम कितना भी पढ़ लें कित इसी भी तयारी का सबसे महत्पूर अंग उस परिच्छा के नेचर को जानना ही है यह विभाद किस तरह के प्रसंद देता है अलग-अलग बिस्यों में उसका नेचर क्या है उसकी वर्डिंग क्या है उस टॉपिक के प्रसंद कैसे रिलेट करते हैं इन सब की अच्छी अनाले कर सकते हैं जाकर के भी और इस सेशन को आज आप यहां पर अच्छे से कबर करिए पूरे सेशन तक आप लोग सभी प्रसंदों को अच्छी तरह से देखिए समझेए और लास्ट में जब वीडियो इंड हो जाए तो आप मुशे कमेंट के माध्यम से जरूरे बताईएगा इन सभी प्रसंदों में कितने प्रस्ण आप डारेक्ट और अपने आपसे कर पा रहे थें आएए मैं देरना करते हुए सक्रिवात करता हूं सक्रिवाद करूं और इध्यान से देख लिए पहले इसको अच्छे से कबर कर लिईए समझ लिए चीज़े क्या है यह पहली जो को समझते हैं देखते हैं और पहले प्रस्ण से सुरुआत करते हैं पहला प्रस्ण आपके सामने बोर्ड पर आ चुका है कुश्चन क्या है ध्यान से देखिएगा कुश्चन लेखा हुआ यदी 2x3 2x3 ratio है इसको अलग से ऐसे break कर लेते हैं ratio 5x4 3,4 का 3,4 का 3,4 का 3,3 गुना अनुपात है अब इसको देखो अगर अंग्रेजी में पढ़ेंगे तो ज्यादा क्लियर हो क्योंकि यह सब्द अगर आपको क्लियर नहीं है तो आप इसका उत्तर नहीं कर पाएंगे guarantee मानके जलिएगा इसको कहते है ट्रिपली केट ratio मैंने आपक कि जब भी कोई ratio आपको दिया हो जब भी कोई ratio दिया है x और y के फाम में इसका जब हम triplicate करेंगे तो x cube और y cube हो जाएगा त्यांसे इसको चीज़ समझ लिजेगा जब भी कोई ratio आपको जैसे अगर मालो एक अनुपात 2 दिया है इसका triplicate क्या होगा एक cube और 2 का cube बिलकु इसका मतलब क्यूब करिए तो 3 का cube 27 होता है 4 का cube 64 होता है इसको हल करें और x का मान निकाले और उसने last में हमसे पूछा है x का work बताओ x का work बताओ तो x को x से ही directly काम नहीं चलेगा ना तो किसी बैलू को ए डारेक्टर आप से पूछ रहा सिधा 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 इसने हमसे का मान नहीं x के work को आपको fine करना है तो आप इसको कैसे करेंगे अगर हम लोग यहाँ पर cross multiplication से इसको हल करते हैं तो इसमें समय लगेगा और इतना बड़ा गुड़ा करना हलाकि इतना भी बड़ा नहीं है 64 गुड़े 2 करिए 64 गुड़े 3 करिए हम करने को x कमान इजले निकाल सकत यहाँ पर उधर चला जाएगा 27 पंचे 5 सते 35 पांदूना 10 13 13 135 प्लस यहाँ पर 27 गुड़े 4 कर दीजिए 4 सते 28 और 4 दूना 8 दो 10 110 हो गया अभी क्या करिए इसको उधर लेकर जाए तो 7 x हो गया इसको इधर लेकर चले आए तो कितना हो जाएगा 12 से 8 आपका 4 हो जाएगा 12 से 8 आपका 4 हो गया 8 ही हो गया एक्स का मान 12 सते 84 एक्स की बैलू 12 हो गई अभी 12 का वर्ग करेंगे 344 उत्तर आएगा ठीक है इस तरह से हमने किया अब आपको ऐसे एक्जाम में नहीं करना है बहुत ही नार्वली आप इस प्रस्न का उत्तर बता सकते हैं आप एक चीज़ कि वह बैलू 27 हो जाए तो दो गुड़े अगर मैं 12 कर देता तो 12 दूना 24 तीन 27 हो जाता अर्थाती एक्स का मान एक जैक ली 12 था वहां से भी कवर्ण करिया और यहां से भी 5 गुड़े 12 करते तो 12 पंचे 64 64 होता की नहीं होता तो कितना आसान था डिफाइन करना आपको लोग है ट्रिप्ली केटर था त्रिक तीन गुणा जिसको तीन गुणा डिफाइन करना सोचना और ट्रिप्ली केट सोचना अकसर लोग इसको तीन गुणे में लेके कंफ्यूजन बने रहें तो तीन गुणा नहीं है बेसिकली और ट्रिप्ली केट है बटे लिखा रहता इ प्रतिशत अंक प्राफ्त किया चार विस्यों में उसके अंक क्रमसह अलग-अलग इतने हैं तो पाच विस्यों में अर्जित उसके अंक ग्यात करो तो पहली बात जा लिजिए जब यह पेपर हुआ था इसको गलत सिद्ध किया गया था और लाश्ट में जब एंसर सीट आई थी एंसर किया थे उसमें बताया थे 85 परसंट नहीं मैंने एज़िटी जो आप रखवाया है जो आपके एक्जाम में आपसे पूछा गया था इदरसल्ट 85 परसंट नहीं यह और नाइटी नाइन और इस चार विस्यों की बात किया जाए तो और उसके एटी फाइब तो पाच विस्यों में उसका अंक आपसे पूछा गया है तो आपको पता है कि आउसत जो होता है वह योग बटा संख्या होता है ठीक है योग बटा क्या होता है संख्या होता है तो आपको जैसे आउसत दिया है और संख्या पता है पाच विस्यों है तो आप संख्या को अगर इनको जोड़कर उससे घटा दे तो आपको पाच्वे विसे का अंक एक्जैक्ली पता चल जाएगा जोड़ लीजे कितना हो गया आठ चार बारा एक तेरा तेरा नौ बाइस के एरी दो और साथ दो नौ आठ सत्रा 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 अठ पचीस नो क्या होता है चौतिस तीन लीजिया और कंफर्म कर लीजिये 83 द्राइट सलूसन क्लिया है अगले प्रसल पर आईए तीसरा कुश्चन देखिए क्या दिया है दो बस्तूओं को दो बस्तूओं को उनके लागत मुले से थोड़ा ठीक ठाक्विश्चन है पचीस प्रतिसाद उबर अंकित किया गया है दो बस्तूओं के जो लागत मुले थे उससे पचीस परसंट उपर अंकित किया गया है लागत मुले कितने थे कंफर्म नहीं है लेकिन जितना था उससे पचीस परसंट उपर अंकित किया गया है इस तरह से बस्तूओं में से एक को अंकित मुले पर बीस परसंट के लाब प हम exactly मान रहे हैं 100 और 100 हला कि कुछ भी आप लेंगे तो आप लागत मुल से 25% बढ़ा कर अंकित किये हैं जिसमें कोई ऐसी बात नहीं आपको कोई प्राब्लम नहीं आएगी और 25% अगर बढ़ा कर अंकित किये हैं तो यहां अंकित है 125 और 125 दरसल लागत इतनी थी 100 और 100 बट आपने दिखाए 125 और 125 है अब आपने क्या किया इसको इसको जो बेचा है पचीस परसंट उपर अंकित किया था पहली बस तुको उसने क्या किया था बीस परसंट के लाब पर बेचा था कितने पर बीस परसंट के लाब पर तो बीस परसंट का लाब अगर इस पर कर देते हैं तो बीस परसंट जानते हैं आप लोग कितना होता है एक बटे पाँच होता है मतलब 125 गुड़े 6 बटे आप पाँच कर दो करेक्ट 25 होता है 25 शक्ट के डेड़ सो कितने में बिका बोलो डेड़ सो में बिका इसको 10% की हानी पर बेचा गया है 10% की हानी पर 10% की हानी पर आप चाहते तो directly बता सकते थे अगर हम इसका 20% निकाल देते तो 20% वैसे भी इसका मान 50 आता ठीक है और इसका 10% की हानी साड़े बारा आती बासरत असमलो 5 वैसे भी हो जाता 200 से हम compare कर लेते हमको define हो जाता clear हो जाता कि क्या होने वाला है लेकिन ऐसे भी चलिए 10% की हानी एक चीज़ और सीख ले रहे आप 125 गुड़े यहाँ पर एक बटे कितना होगा 10 दस में से एक घटे का 9 बटे 10 ठीक है अगर आप इसका solution करिए 9 पचे 45, 9 दूना, 18, 4, 22 9 के 9, 9, 2 क्या होता है 11 होता है ना 9, 2, 11 बटे अगर 10 करेंगे तो आपका हो जाएगा 112.5 यह 112.5 में बेचा गया है और यह आपका 150 में बेचा गया है दोनों अगर जोड़ दीजिए कितने में बेचा गया है 262.5 में और खरीदा कितने में गया था 200 में 200 में खरीद कर इतने में बेचा गया है 262.5 में प्रतिस्यत का अलाव है आप से नंबर 20 प्रतिस्यत का राइट सलूशन है ठीक है आप डारेक्ट भी देखी सोच सकते थे जैसे 20 परसिन का फायदा हो रहा था तो 20 परसिन का फायदा यहां पर 50 का दस परसिन का साढ़े बारा का 62.5 होता और लागत 200 थी तो अगर 200 पर 62.5 है तो 62.5 का आधा 31.25 डारेक्ट हो सकता था अगर डिफाइन करते सोचते हमें उतना वक्त नहीं लगता जितना हम लोगों नहीं करने में लगाया है अलागि आप देखोगे तब भी आपको समझ में आ गई होगी बाते ठीक है अगल लागतार चूट दी गई है एक चूट है 30% दूसरी चूट है 10% और इसके बाद उस बस्तु को बेचा गया है 945 में जो लागतार चूट दी जाती जिसे करमिक चूट कहते हैं इसके बाद अगर हम लागत मुल्ले या विक्रे मुल्ले को अगर हम कंपेर करना चाहाए तो इ और 10 में एक घटा दें तो कितना होगा 9 होगा ये लागत है दोनों में और या विक्रे मुल्ले है ठीके इन दोनों का मान कितना है बोलिए 100 है और इन दोनों का मान कितना है 63 है ठीके इसकी बैलू आपको दिया है कितना 945 और इसका मान हमको पता करना है तो आप इसको डिव कर ये 15 होगा 15 को 100 से गुड़ा कर दीजिए लागत मुल एक लिए पंदरा सु रुपय है जो आपको आपसन नंबर बी में दिया गया है पंदरा सो इस प्रसन का राइट सलूशन है भी आपसन करेक्ट है पंदरा सो नोट कर लीजिए सही उत्तर है इस तरह से से प्रसन को कर सक करते हैं हलाकि चाहते तो आप एक्स लेते तीस परसन घटाते न तब भी कर सकते थे पिर दस परसन घटाते बराबर 945 करते तब भी चीज़े डिपाइन हो जाती उत्तर आ जाता फिलार उत्तर आपके सामने है जो आपसा नंबर बी में है होप सो आपको चीज़े समझ में आई होगी पाचवा नंबर देखिएगा 10% ब्याज पर दो वर्स की अवधी के लिए एक निश्चित मुलधन पर सधारण ब्याज चक्रविद्धी ब्याज से एक रुपए कम है मुलधन ग्यात करो मैं आपको बता दूँ कि जब भी कोई प्रिंस्पल को इन्वेस्ट किया है तो दो प्रकार की ब्याज हमको प्राप्त होते हैं सबको आइडिया एक सधारण दूसरा चक्रविद्धी दसल सधारण क्या होता हर साल समान ब्याज प्रवाइट करता है मतलब अगर आपने कोई दर निर्धारित करी जैसे 10% 10% पहले साल दस परसे दूसरे साल मतलब जो सधारण होता वही चक्रविद्धी होता है कोई फरक नहीं आता है दूसरे साल से सधारण चक्रविद्धी ब्याज की बिच में फरकाने लगता है डिफरेंस आता है जैसे अगर आप किसी को क्या करो कि कुछ पैसे अगर आपको किसी को देने हैं आपके पास नहीं है तो आप व्याद दो चक्रविद्धी से, रिटन आपको प्रिंसिपल भी करना है, ब्याज भी करना है, लेकिन आपका व्याज और उस ब्याज में मतलब जो आपको देना है, जो आपको मिलेगा, उसमें फरेक है और इससे इंसान बेनिफिट भी प्राप्त करता है, यहाँ पर दो साथ मैं इसको पैटन से भी हल करवा देता हूं उससे भी क्लियर हो जाती चीजिए ठीक है जैसे अंतर होता है पी आर स्क्वेर अपांट 10,000 यह होता है पी मतलब मूलधन ब्याज मतलब आपको दर मतलब आर मतलब दर और अंतर आपको जैसे एक रुपए का दिया है यही तो मूलधन हमको पता करना है आर अपना 10 है 10 का वर्ग 100 होगा देखो 10 है ना 10 का वर्ग कितना 100 बटे कितना 10,000 दो जीरो खतम यह 100 जाएगा उधर मल्टिप्लाई होगा तो पी का मान आपका 100 रुपए हो गया अर्थात मूलधन 100 हो गया देखो इसको ऐसे भी हम लोग सों सकते जैसे अगर यसाई की बात होती है तो जो सधारण व्याद 10 परसेंट है यह 10 और 10 मिलकर कितना होता 20 परसेंट जबकि अगर यहां पर किसकी बात होती चक्रविध्धी ब्याज की बात होती यहां पर ध्यान दीजिएगा जो आपका 10 है न क्रमिक परवेश्ट होता 10 प्लस 10 प्लस 10 प्लस 10 गुड़े 10 बटे 100 अर्था जब इसको कैंसेल एंसर कर लेते हैं 21 परसेंट का ब्याज आता अब देखिए दोनों की बीच फरक कितने का एक परसेंट का एक परसेंट क्या होता है एक बटे 100 होता है एक का मान अंतर है एक का मान अंतर है 100 का मान मूलधन है जब एक अंतर है तो 100 मूलधन है और अंतर यहां एक ही है तो मूलधन 100 होगा और कुछ और होता तुलना करते तो फिलाल पहला आपसन इस प्रसन के लिए र बाकी भी अच्छे से इसको समझ गया होंगे क्या होता है देखिए उसी साल तुरंत एक प्रस्ण और पूछा गया सधार्ड व्याज और चक्रविद्धी व्याज का जोंतर होता है वो नियमित आपका दो साल के लिए तीन साल के आप परिच्छा में पूछा सकता है जैसे देखो सेम डेटा दस परसेंट की व्याददर है तीन वर्स की बात है दो हजार रुपए यहां पर अंतर दे रखा है सधार्ड देखो लिखा है दस परसेंट वार्षिक व्याददर पर तीन वर्स के लिए का जो अंतर होता है उसके लिए नियम आप समझो जैसे दो साल वाला मैंने लिख वाया तो दो साल का क्या लिख वाया हमूँ पी आर इसक्वेर आपांच यहां पानधीम इंट 2 बस लिखो 300 प्लस high आपां अपांड 3 900 प्लस आपांड़ ए रूल होता है ठीक है अब आपको जैसे अंतर निकालना ही है मूलधन पता है जैसे कितना देखो 2000 2000 आर स्कुर मतलब 10 का वर्ग 100 होता है 100 लिखिए बटे 10,000 लिखिए 10,000 लिखा इंटू इंटू है देखिए लगा हुआ है इंटू 300 प्लस आर तो 310 होगा पर 10 है 300 पर जुड़ेगा बटे 100 होगा करेक्ट 202010 1010 1062 यहीं डिफ्रेंस और 62 आप सब नंबर में दिया है यह तो फार्मूले से याद है तो बहुत अच्छी बात है नहीं याद है तो कैसे करेंगे इसके लिए बताता वह आप लोगों को ध्यान से देखिएगा हम एसे टेवल बना लो एक टेवल बना ले यहां लिखे बता दूँ, सधारण ब्याज हर साल बराबर होता है, सेम होता है, ठीक है, सधारण ब्याज हर साल सेम होता है, चक्रविद्धी ब्याज पहले साल के सधारण ब्याज के बराबर होता है, जैसे आपको यह धन दिया है, धन कितना दिया है बोलो, धन दिया है 2000, कितना दिया है 2000, 2000 को अगर हम 10 % इसका निकाले क्योंकि तो रहेगा 200ET 2000 क्षजजुध दस पर्संट करिए 200 आएगा 200 यहां भी हो गया 200 यहां भी हो गया और 200 यहां भी इसमें कोई दिंग्ट नहीं और 200 यहां भी लिख दीजिए 200 यहाँ भी लिख दीजिए अब आप देखिए आगे क्या होने वाला है आगे दीखिए अब आपको यहाँ पर इस 200 का फिर दसपरसेंट करना है 200 तो लिखना है 10% और करेंगे तो 20 और आएगा अरठात यह 220 होगा क्लियर है फिर यहां 220 लिखिए और इसका फिर 10% करिए तो कितना होगा 10% करेंगे देखो किसी का 10% करना बहुत असान होता है बस अंतिम पर एक पर दसम्लों लगा दीजिए तो 22 होगा अब अंतर निकाल दीजिए फटा-फट अंसर आजाएगा देखे कैसे यहां अंतर कितना है बोलो 0 का यहां अंतर कितना है 20 का और यहां 22 और 20 अर्था 42 का कैसे देखो 200 कितना हो जाएगा 242 होगा की नहीं इसका इसका अंतर कितना है 42 का 42 कितना होता है 62 तो आप दोनों में से किसी एक को जो समझ में आए उससे आप कर लिजी हलाकि फारूला देखे तब तक अच्छा करते हैं जो इसली अंसर बता देते हैं बागी दर का उपयोग करके कर सकते थे 10% मतलब आपको पता है 30% हो जाता सदान व्याज में और जो सतत बिंता तो आपका सतत के हिसाब से भी चेंज करके देख सकते थे तो आपके हिसाब से आपको जो रिट्विबल पड़ उलाब तीन हजार का होता है ठीक है। X का हिस्सा Z की तुलना में 400 रुपए कम है Y का हिस्सा Z की तुलना में 200 रुपए कम है X Y Z के लाब का साजह करने का अनुपाद बता दो देखो यहाँ पर dependency समझो किसके उपर है Z के उपर क्योंकि X भी Z से compared है देखो लिखा है X Z से 400 कम है Y भी Z से 200 कम है तो Z को रखते हैं थोड़ा बीच में तो समझ में कुछ चीज़े आये X को इस किनारे रख दिया Y को इस किनारे रख दिया X का मान अगर P है X का मान P है तो X का नहीं Z का मान X का मान इस से 400 कम है अर्थात P-400 कर दो, correct, और Y का मान, Z की तुलना में 200 कम है, तो P-200 कर दो, ये इनके पैसे हो गए, इनके पैसे हो गए, तीनों के, तीनों जोड़ दीजिए, और कुलाब हुआ कितना है, कुलाब हुआ 3,000, कितना हुआ है, 3,000, छोड़ों कितना हो रहा, P, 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 3P, और 200, 400, 600, 600, minus 600, 600, बराबर 3600 हो गया, तीन हजार हो गया, तो 3P, बराबर 3600 हो गया, 3600, अर्थात P, बराबर आपका 1200 होगा, इतना हो गया, किसका मान, 1200, आया बताए, जड़ का, तो Z आया 1200, जड़ आया 1200, ये देखो कितना होगा, Y, क्योंकि रेशियो किसका, पूछा, X, Y, Z सिक्व 800 अब काटिए पहले इनकी 0 सब गए 2, 4 के 8 होता है 2, 5, 10 होता है 2, 6, 12 4, 5, 6 का नुपात होगा 4, 5, 6 आपसर नंबर C में एविलेवल है 4, 5, 6 दे गरेक प्रेसियो ठीक है मतलब माता हैं पिता हैं और तीन बच्चे हैं यदि माता पिता की आउसत आयू 36 साल है देखो माता पिता की संख्या कितनी है 2, आउसत कितना है 36, तो माता पिता की आयू का योग कितना होगा 72 ऐसा हम क्यों कर रहे हैं क्योंकि question में हमसे परिवार की आउसत आयू पूछ रहा है और हमें अलग-अलग group का आउसत दिया हुआ है बड़े अराम से बता सकते हैं जैसे आपको सबको पता है कि आउसत कमान क्या होता है आउसत कमान योग बटा संख्या होता है तो कभी अगर आ उनकी आउसत 10 है बच्चे कितने है 3 आउसत कितना है 10 योग कितना होगा वोलो 30 ठीक है अब अगर हमारे पास कुल स Lazarus trabalhar 5 तीन और दो मिला दे कुल सदस कितने है 5 और योग बोलो कितना है योग 102 टोटल योग है माताब पिता और शभी बच्चे पान्से कर दो भाग इस आपने देखा कि माता पिता की आयू का योग 72 है बच्चों की आयू का योग 30 है जोड़ दिया तो 102 है बटे कर दिया 5 है 5 क्यों क्योंकि संख्या कुल 5 है तो राइट से लुशन आपका 20.4 है अगला प्रस देखिएगा 9 नमबर ठीक है 9 देखिए अराम से करते हैं इसको भी पढ़ते हैं अधियान से क्या है अठारा बस्तुएं पंदरा बस्तुओं के औसत कीमत पर बेची गई 18 बस्तुएं हैं जो 15 बस्तुओं के आउसत कीमत पर बेची गए मतलब हर एक बस्तु के लिए 15 रुपए पराप्त किया गया जब बेचा गया 12 बस्तुओं की लागत प्रत कीमत 16 रुपए थी मतलब जो बारा बस्तुएं खरीदी गई थी उसको जो खरीदा गया था वो आपको पता करना उसका लागत क्या होगा यदि इस लेंदेन में ना तो कोई लाब हो ना तो कोई हानी हो इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं यहां से हम प्रतेक का विक्रे मुले निकाल सकते हैं जैसे अगर आप देखो 18 की कीमत 15 रुपय है अब 15 रुपय के हिसाब से है तो कुल कीमत 18 गुड़े 15 कर सकते है जो प्राप्त हुआ है और उधर 12 को 16 रुपय की हिसाब से बेचा गया था और यहां कितना लगाया जाए जैसे अगर आप सोचो तो आपको यहां से यहां का मल्टिप्लिकेशन करना चाहिए तो पता चला कितना प्राप्त हुआ अब लगाया कितना 12 गुड़े 16 और 6 गुड़े यन दोनों हो जाए बराबर जिससे कि ना तो लाब हो ना तो हानी हो तो ऐसा करना चाहो तो कर सकते कोई बहुत बड़ा प्रसंद नहीं है जैसे अगर हम सोचे टोटल लागत कितनी है अठारा गुड़े 15 चलो देखिए अब यसे बताते हैं दोनों से देख लिए अठारा पंचे नब्बे अठारा के अठारा नोस दो सो सब्तर रुपए बोल बच्वें अब इसने कहा ती जो बची 6 बस्तुएं उसको किस दर्से उसको किस दर्से खरीदा गया हो इस ब्यापार में लाब हो ना तो हानी हो तो कब होता है ना तो लाब ना हानी है जब लागत और विक्रे दोनों सेम हो जाए विक्रे कितना 270 बारा की लागत 190 तो जो हम तो 6 आपको पता 78 को 6 से भाग करो 13, 13 से गुड़ा करी 13 चंग 78 जुड़कर आप जुड़के देखिए दोनों का बाल 270 आप इसको चाहे तो आप एलिगेशन से कर सकते हैं कैसे देखिए सबसे पहले क्या करलो 12 बस्तु थी और उसकी आउसत लागत क्या थी बोलिये 16 बची कितनी बस्तु में 6 बारा बस्तु ओं के आउसत लागत 16 थी बची 6 इसका आउसत लागत हमको नहीं पता है टोटल जो आउसत लागत है क्योंकि हमको ना लाग मिला है ना हानी तो 15 ही माल लो क्या माल लो 15 कैसे होता है इसका इसका डिफरेंस इसका इसका डिफरेंस रेशियो इसी के बराबर रथा 6 के 6 6 12 इन दोनों का फरक एक का है इसका फरक क्या होगा देखो यह ज्यादा है कम है य देखिए 15 माइनस यन बटे एक बराबर दो बटे एक, खतम कर दीजिए, अर्थात यन बराबर बोलो 13 हुआ कि नहीं, तो 13 इस प्रसन का राइट सलूसन हो जाता, जो कि आपसन नंबर C में दिया है, 13 होगा, अर्थात उन 6 बस्तों को आप 13 कि दर से खरीदे होते, तो इस ब् कारे को 12 दिन में कर लेता है, C वह काम कितने दिन में पूरा करें, यदि तीनों मिलकर करते हैं, तो 3 दिनों में कारें पूरा हो जाता, देखो, A कर सकता है कितने दिन में, 8 दिन में, B कर सकता है 12 दिन में, तीनों मिलकर कितने दिन में करते हैं, बताइए, A, B, C, तीनों मिल एक शम्ता बना लिया करो जो तीनों से कड़ जाए तो 24 होगी टोटल वर्क टोटल वर्क इनकी वर्क कैपिसिटी मतलब दूइंग दो वर्क कैपिसिटी जो एन हाफ परपंती है शम्ता जिसको कहते हो क्या होगी शम्ताइं देखिए कैसे निकलती है आठ तरिक चौबिस इसक जोग एक दिन में पांच काम करते हैं जबकि जैसे ही चैसा-इसी आता है एक दिनमें आठ numbers लिए मैं पूराकार ﷺ आ जो आपसं नुबर एं दिया गया है तो दस में प्रसन का से और वर्राइट से आपसं नंबर एा उँ पर सकते हैं और अगले प्रस्ण पर आ जाईए जाल दूरी समय का एक असां सा प्रस्ण है चाल दूरी समय में ध्यां से देखी एक टौपिक होता है जिसको कहते हैं आवेरेज बढ़ा confusion होता है इस टौपिक में कभी-कभी हमारे मन में आता है जैसे आप से कोई पूछे जनरल किसी क्या आयू किया है तो आप कहेंगे सर जितने लोग है सब की आयू जोड़कर संख्या से भाग करो हमने का ऑउसत अंक क्या है जितने अंक मिले सबको जोड़कर संख्या से बाग करो किसी खिलाड ने किस औससर से रन बनाए जितने रन बनाए उनको जोड़कर मैचस से इनिक से रिवाइट कर तो पता चल जाता है ऐसे अगर मन में किसी सहर से किसी सहर जा रहा था पहले कुछ दूरी तक मैने इस औस से यात्रा करी फिर इसको इस और आवसत चाल मा और रहा होता है टो डिस्टेंस कावर अर्थात कुल तैंकी कि दोरी टोटल डिस्टेंस डिवाइड बाइड वाई टौटल टाइब मतलबुल तैंकी कि कई दूरी और यह उसको यात्रा कि आवसत चाल कही वैरीय XX निकोश प्रसंग स्जकर कर합니다 और आपके यह भी हो उजसे total distance divided by total time ही average speed होती है, अगर किसी प्रस्न में ये दोनों चीजे दी गई, तो उससे सराल आसान प्रस्न होई नहीं सकता कोई और इस प्रस्न में सच में वहुत असानी दिया गया है जैसे आप देखो, यात्रा पर गया एक आदमी, पहले 120 किलोमेटर 60 किलोमेटर प्रदिघंटे की गती से और अगले 120 किलोमेटर 80 किलोमेटर प्रदिघंटे की गती से यात्रा करता है, ठीक है, यात्रा करता है अब आपको कहा गया है जैसे आप ध्यान से देखिएगा मेरी बातों को यहाँ पर आप से कहा गया है कि बताओ कि आउसत यात्रा मतलब आउसत यात्रा क्या है आउसत चाल क्या है आउसत गती क्या है उस यात्रा की यह देखो दूरी है सबसे पहले 120 किलोमीटर किस गती से करा बोलो 60 किलोमीटर पर दिखंटे की गती से किसी ट्रिक को मत लगाओ नार्मल कर सकते हो ठीक है अगले 120 कितना लगेगा दो घंटे यहां समय कितना लगेगा तीन बटे दो 42 चालिज तीन बटे दो घंटे अर्थात एक दसंबलों पाँच घंटे टोटल डिस्टेंस कितनी है एवरेज स्पीड अगर निकालने जाए तो अवरेज स्पीड देखो लिखा है मैंने टोटल लिस्टेंस 120 120 240 टोटल टाइम डेढ़ होर दो साड़े तीन साड़े तीन करेक्ट है चली करिए बताइए क्या होगा दसम्लों हटा दे सुन्मे बढ़ा दे पांच सते 35 पांच चोगे बीस पांच अठे चाले चार सोसी हो गया चार सोसी डिवाइड वाइड बाई साथ कर दो साथ चंगे बैयालिस छे अठाले साथ अठे चापन आठ सर रसंबलों पांच साथ किलोमीटर पर दिगंटा ए है वरेज स्पीड जो आपसा नंबर बी में दिया है असान सा प्रस्ण है एजी कुश्चन है कॉंसेट भी क्लियर हो गया होगा और ऐसे प्रस्ण आपको मिले तो परिच्छा में आप जरूर कर लेगे मुझे वरोसा है ठीक है यह असान सा कुश्चन होता है यह को चाल दूरी समय का दो प्रस्ण लगाता रहे से दोनों की स्पीड कैसे लिखा है इसकी स्पीड दिया है दस तो इसकी स्पीड है 11 इस्पीड मतलब चाल अर्थात प्रती यूनिट समय और प्रति घंटे तहं की गई दोरी जो पहली कार है वह तस घंटे में 500 किलोमेटर की दोरी तहं करती है दूसरी कार की गति पूछा चाल है, किसकी पहली कार की पहली और दूसरी कार की चालों का अनुपाद दिया है अगर इसकी चाल है 50 तो इसकी चाल बताए कितना होगा भई निकाल सकते हैं, सीधा सीधा रेचियो जब दिया हुआ है तो कुछ सोच नहीं क्या हो सकता क्या इसकी चाल डारेक्ट नहीं दिया था बट हमको पता चल गया 50 है तो 10 पचे 50 होता है 5 को 11 से गोड़ा कर यह 55 हो जाएगा अर्थात इसकी चाल कितनी हो जाएगी 55 किलोमेटर प्रदिखंटा जो आपसन नंबर B में दिया है बारवे प्रसंद का राइट सलोसन आपसन नंबर B 13 देखिएगा क्या है 9 सेंटिमीटर जहां से देखिएगा 9 सेंटिमीटर त्रिज्जा वाला 9 सेंटिमीटर त्रिज्जा वाला एक गोला गोला मतलब गेद गोला मतलब गेद यह है गोला ठीक है एक गोला है जिसकी रेडियस कितना रिखा है इसकी रेडियस है नौ सेंटीमीटर इसको सिलेंडर अर्थाद बेलन में ब्रेक किया जा रहा है यह दिखीएगा यह बेलन है मैंने कहा नौ सेंटीमीटर त्रिज्जा वाला एक गोला तीन सेंटीमीटर त्रिज्जा वाल मतलब धातू वही है, धातू की मात्रा में कोई परिवड़तन नहीं, सेब बदल गया, आकृती का जो बनावर्तियों चेंज हो गई, नाम बदल गया, तो यहाँ पर कभी भी कोई गोला होता है, तो मतलब सेम जितनी धातू इसमें, वही धातू वहाँ जाके बन रही है, इसकी रेडियस आपको पता है कि यहाँ पर चलो मानलो र है और इसकी हाइट यह अच्छ है, दरसल सेम धातू, सेम बैलू वहाँ जा रही है, तो इनका आयतन उसके आयतन के बराबर होना चाहिए तो इसका आयतन होता क्या है चार बटे तीन पाई आर क्योग यही होता है यस और इसका आयतन क्या होता है पाई आर स्क्वेर यह अच्छ यह होता है दोनों के आयतन बराबर होंगे तो उनकी बैलूस कंपेर करके हम हाइट को जो रिक्वार्मेंट हमारी पूरी कर सकते हैं अब आप लिख सकते हैं देखो चार बैले तो देखो कुछ पॉसिबल कैंसेलेशन जैसे पाई पाई से खतम होगा तुरंत हो जाएगा चार बटे तीन इसकी रेडियस कितनी है नौ है तो नौ का होल क्योग बराबर आर यहाँ पर तीन है ना आर यहाँ पर कितना है तीन है और हाइट हमको नहीं पता तीन का वर्ग गुड़े कितना होगा तीन तिया नौ होता इसकी एक पावर को खतम कर देगा तो नौ की पावर दो बचेगा 9 की पावर 2 मतलब 81 और 3 81 को डिवाइड करेगा 27 आएगा 27 गुड़े 4 करें 4 साते 28 108 108 सेंटीमीटर इसकी हाइट होगी इसकी बेलन की हाइट कितनी होगी 108 सेंटीमीटर आपसन नमबर B है इस प्रसन के लिए राइट सेलूसन तो आप लोग इसको देख सकते हैं इस प्रसन का करेक्ट है आपका 13 का कितना होगी 108 होगी जो कि आपको B आपसन में दिया है अगला कुश्चन देखिए का 14 नमबर 14 कहा है 6 से विभाजित होने वाली 4 अंकों की 4 अंकों की 6 से विभाजित होने वाली सबसे छोटी चार अंकों की संख्या के योग के अंकों का योग और 11 से विभाजित होने वाली 5 अंकों सबसे छोटी 5 अंकों की संख्या के योग का गुडन फल ग्यात करो दो संख्याएं लेनी हैं पहली वाली सबसे छोटी चार अंक की संख्या किसी उन्क़ की सबसे छोटी संख्या किसी कितने भी उन्क़ की अगर tô बहुत असकल जैसे चार बोला है एक के बाद इतने जीरो लगा दो कि चार उन्क पूरा हो जाए यह सबसे चोटी बट इसको किससे विभाजित होणा 6 से कोई संख्या 6 से तब विभाजित होती है जब वह 2 से कटती और 3 से 2 से कटने का मतलब अंतिम में 0, 2, 4, 6, 8 हो 3 से कटने मतलब अंको का जोड 3 हो जैसे ये तो कटेगा नहीं हाला कि 2 से कटेगा एक लगाएंगे तो 2 से नहीं कटेगा बड़ जैसे ही मैंने इसको 1,002 बना दिया अब आप इस संख्या को नोटिस करीए 2 से कट रही हाँ 3 से कट रही हाँ क्योंकि 2 एक 3 होता अंको का जोड 3 हो गया यह संख्या आपकी परफेक्ट है यही सबसे छोटी है जो 6 से कट जाएगी अब उसके बाद 5 अंको की सबसे छोटी संख्या लीजिए एक 0,0,0 यह है पाँच अंको की सबसे छोटी संख्या और इसको किस से डिवाइड करना है 11 से कोई संख्या 11 से कब कट पी जान लीजिएगा जब हम कुछ ऐसे प्रेजेंड करें अंतिम के तीन अंक ले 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 और इसको ले ले इनका डिफरेंस अगर 0 हो जाया तिया संख्या 11 से कट जाएगी यही बोला ना सबसे छोटी 5 अंको की संख्या के अंको का गुड़न मतलब पहले योग करना है फिर गुड़न फल करना है अब अगर हमको 11 से इसको काटना है मतलब सेट करना है इसको काटने के लिए तो मैं कुछ ना करूँ बस देखो ऐसे कर दो 1,0,0,0,1 कर दो अब इससे क्या होगा पता है नहीं यहाँ पर कितना कर दो 1,0 कर दो अब इसको देखो यह अंतिम के 3 अंख यह अंतिम के 3 अंख लाकर इसको देखें यहाँ से 0 1,0 घटाईए तो 0,0,0 होगा अर्थात यही 11 से कट जाए तौन से संख्या एवाली 1,0,0,1,0 यही 11 से कट जाएगा काट के देख लिजी ठीक है यह कट गई इसके अंको को जोड़िये कितना है 3 इसके अंको को जोड़िये 1,1,2 3 गुड़े कितना कर दो 2 भाई उसके अंको का जोड़ 3 है उसके अंको का जोड़ 2 है 3,2,9 कितना होगा बताएं 6 होगा राइट सेलूसal इस प्रस्ण का कितना हो रहा 6ाप्स नंबर सी हैं तो चौदोई क्евरी कुष्टिन का आपसेनं नंबर सी इस प्रस्ण का राइट सेलूस academy नेक्स कुष्टिन पर आईए 15 अब सबसे सबसे चोटी सबसे बड़ी किसी भी अंक की सबसे बड़ी संख्या बनानी हो उतनी बार नौलिक दीजिए यह हो गया सबसे बड़ी पांच अंक की संख्या सबसे चोटी चार अंक की संख्या एक के बाद क्या कर दो तीन जीरो कर दो सबसे बड़ी पांच अंक की संख्या सबसे चोटी चार अंक की संख्या के बीच अंतर एक हजार घटा दीजिए घटा दीजिए नौ नौ आठ नौ आपको पता है किसी भी अंक की सबसे बड़ी संख 988999 आपसा नमबर 30 प्रसंट का हल है ठीक है आपसा नमबर 30 प्रसंट का हल है तो पंदरवा कुईशन आपका डन हो चुगा है क्लियर है कि सबको बराबर अब कितना दिया गया अनहीं लेकिए अगर बच्चे सोला होंगे दो नोट Buk मिला है ठीक है एक बटे आड कर दीजिए मतलब आछ से बाधी आधी होती ही कम होते आधे होते तो प्रत्यों को सोला नोट Buk मिलते हैं अब आप कहा है कुल कितनी नोटबुक बाटी गई थी मालो नोटबुक की संख्या यन है यह नोटबुक की संख्या है ठीक है हमसे यह तो पूछा न कितनी नोटबुक बाटी गई थी अब यहां पर लेकिन ऐसे न करो हमसे नोटबुक की संख्या पूछा रुख जाईए सबसे ब बच्चों की मैं चीज बता दो आप संसे देखकर उत्तर बता सकते हैं ठीक है लेकिन फिर भी confirm करो बच्चों की संख्या कितनी है बच्चों की संख्या आप संसे directly verify हो जाएगा बच्चों की संख्या मालो यन है note book कितनी बटीên होगी बताएं note book बोला कि' beers 8 जितने बच्च्चें उसका एक बटे आरट ब one अब मतलब और प्रतेक बच्चे को मिला एक बच्चे का notebook है ठैक है total notebook कितना हो जाएगा है total नोडबुकशीर इन गुड़े यन बटे अगर हम इसको multiply कर देते यहां पर notebook कितनी बटी है आठेन ठीक है यह दोनों बराबर कर दीजिए नोट बुक तो बराबर ही रहेगा यह इसको एर अपान आठ बराबर आठेन कर दीजिए यह से खतम हो गया यह धर चला जाएगा यह बराबर 64 अर्थात बच्चों की संख्या क बटी हैं 502, 502 इस प्रस्न का हल है ठीक है 502 इस प्रस्न का हल है और सोचिए यहां पर प्रस प्रस्न का उतर था आपसर से verified था कैसे जैसे इसने पूछा कुल कितनी notebook बटी है, फुल कितनी notebook बटी है, तो अगर सोचो तो एक बटे आठ बच्चों की संख्या इसका मनलब 8 से कटने वाली संख्या होनी चाहिए और 8 से कटने वाली संख्या ना तो ए है, ना तो ए है, ना तो ए है यही है, अब देखें तो 8 से ही directly define कर सकते हैं ठीक है यह तो बोला था ना कि क्या बोला था बच्चों को समान नोडबुक प्रतेक बच्चे को जो नोडबुक मिली है बच्चों की संख्या का एक बटे आठ है बच्चों की संख्या का एक बटे आठ डारेक्ली हम आठ से भाग कर देते बच्चों की संख्य संख्या आ जाती बच्चों की संख्या आ जाती आधा करके चेक कर लेते सोला नोडबुक बांटते तब भी बराबर हो जाता वही चीज है डारेक्ली अंसर आ सकता था आपका सोला वान प्रस्ण राइट सलूशन हो गया पांसो बारा करेक्ट हल आपके सामने डी आपसन में इ है किए अफ्रस्ण आपके परिश्था से रिलेट कर रहा है एक्स इमारत के बीछ गण्यारàoे मंजिल पर मतलब नीचे से 11 मंजिल पर पहुंच के ए 11 मनजिल है इसका नाम क्या है एक्स है य Спीर सबस्ताउन मंजिल पर दमें सकताउंन منट कि दर से लब एकमारत करने में वह लेते हुए वह उपर की तरफ मुबान होता है बढ़ता है स्पीड है उसकी बन गई कि 57 पर मिनुट रथाथ एक नजिल पर पहुंचने में सब्सक्राइब प्रति मिनुट रथा एक नजिल तक एक मिनुट में सब्सक्राइब अप दर्से उपर जाता है उसी वाई उस मंजिल के 91 तले पर अर्थात 91 मंजिल पर लिप्ट में जाता और वहां से इसका नाम वाई है और यह नीचे आता है और किस गती से आता है 63 की गती से आता है मतलब जैसे ध्यान से सोचिएगा एक्स गया था कहां पर 11 मंजिल पर और उपर की तरफ भगना शुरू किय किस गती से 57 मंजिल पर मिनट की सबता है यह यह पहुँच चुका है 91 मंजिल पर और वहां से उतरना शुरू कर लिए और इस लेए 58 मंजिल पर मिनट की गती और एक ही समय अपने घर से निकलते हैं और इस समय अगर देखोगे इनकी जो चाले हैं किस दिशा में हैं विप्रीद दिशा में हैं जब दो व्यक्ति विप्रीद दिशा में एक चाले तैय करें मतलब तैय करें तो उनके बीच की दूरी निकालने का कितने समय में एक दूसरे से नीचे आ रहा है ठीक है किस मंजिल पर उनके लिफ्ट एक दूसरे को पार करें कि जहां पर एक सौर वाई एलाइन हो जाएंगे यह आपको पता करना है तो पहले उनके मिलने का समय करिए ऐसे स्थिति में जब दो गाड़ियां दो व्यक्ति एक दूसरे को विपरीद दिसा में पार करें तो मिलने का जो समय होता है यहां से देखिए को क्या होता है दोनों की बीच की दूरी कितनी बताओ यहां से यहां तक चालिस बटे उनकी चालों का योग यह होता है जब विपरीद दिसा की बात होती है यही जब समान दिसा में होता है तब भी दोनों की बीच की दोरी जैसे चोर को पुलिस पकड़ता है दोड़ कर समान दिजा में उस समय उनके बीच की दोरी बटा चालों का अंतर होता है पार करने में हेल्प करता है जो पार करने में आपको किसी एक को किसी एक को जैसे 57 मंजिल पर मिनट की गति से उपर जा रहा था तो सोचो एक तिहाई मिनट में वह कितनी दूरी तेयं करेगा 57 गुड़े एक बटे तीन कर दीजिए 19 मंजिल कबर कर लेगा 11 मंजिल पर है 19 जोड दीजिए तो 30 मीं मंजिल रहेगी जब दूसरों को मिलेंगे इसका जो है आपसे नंबर बी करेक्ट है सत्रों कुष्चन आपका राइट सेलोसन बनता है क्लियर है 17 राइट सेलोसन आपका 30 30 मंजिल मतलब तीसवी मंजिल पर बेग दूनों एक दूसरे को मिल रहे हैं एक ऐसा प्रस्मेद भी आप लोगों से पूछ लिया जाता है ध्यान से देखिएगा एक्स के बैंक खाते में सो रुपए 82 पैसे था था अठीड पॉइंट जिरो रुपए थे सेस है 74.35 रुपए जमा करता है और 50 रुपए 17 पैसे निकालता है इसके बाद वो अपने बैंक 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 के साथ 5 रुपए के कितने चॉकलेट खरी सकता है पहले उसके बैंक में कितने पैसे थे बताई इतने थे कितना जमा किया उसने सारी सेविंग मिला कर 74.35 अभी कितना हो गया पांच दो साथ आट तीनी ग्यारा चार एक पांच साथ 175 रुपए 17 पैसे हो गया उसके बाद निकाल भी लिया उसने अपनी जरुवत के इसाफ से 50 रुपए 17 पैसे जीरो जीरो और यहां पर कि 25 रुपए की चॉकलेट खानी है तो 25 चॉकलेट खाएगा आपसा नंबर सी इस प्रसन के लिए राइट सेलोशन होगा तो 18 नंबर आपसा नंबर सी है 25 चॉकलेट खरीद लेगा उसके पास जितना खाते में भी जमा सेस है ठीक है 19 नंबर देखिए वा छोटी सी छोटी सोचनी है पहले देखिए का जब आप एक बार पर पहुंचते हैं उसके बाद वह उतना आगे होता है उससे उतना आगे होता है जैसे कोई संख्या आपको सोचनी है सबसे पहले जो संख्या फस्टाफ हाल देखिए का 12 से 20 से और 24 से पहला काम पूरता विभाजित हो जाए तरसल इसको करने का तरीका यह है कि आप इन तीनों का LCM लेकर के आठ जोड़ दो उत्तर आ जाएगा ठीक है लेकिन मैं कर देखो यह है यही है तीनों से कटने वाली बहुत असान संख्या 12, 20, 24 से 120 कट जाएगा कौन कट जाएगा 120 बारा दहम में 20 शक्के 24 पंचे 120 कट जाएगा लेकिन 120 से जब 120 को जब इलोग विभाजित करेंगे तो सेस्पल सोनने आएगा मैं इसी में अगर आठ जोड़ दू तो 128 वह संख्या होगा या 24 से होगा हर दसा में सेस्पल आठ देगा तो राइट सलूशन इसका 128 होगा इसको डिविजबिल्टी से भी चेक करा आज सकता था कैसे जैसे बड़ा नंबर होता सबसे 8 8 कम कर देते 110 हो जाता 120 हो जाता 160 हो जाता 200 हो जाता करेक्ट वह सबसे छोटी संख्या लेनी पान से कटे चार से कटे आठ से कटे तीन से कटे तो पहला काम आठ से चेक कर लो तीन से चेक कर लो पान से कर लो पान से करने की जरूत नहीं क्योंकि सब इंड में 0 है पान से सब कट रहे हैं तीन से कटने के लिए 2 एक तीन एक दो नहीं कट रहा है दो एक तीन से कट रहा ह तीन से कटने के लाव क्या आठ से कटे गहां कट रहा है तेहीं अपने प्रसन का हाल है बाकी देखे कोई तीन से नहीं कट रहे हैं तेहीं 120 के हिसाब से 128 इस प्रसन का राइट से लुशन हो जाता है 19 नमबर 20 पर आईए आपसे पाई चार्ट से रिलेट करता कुश्चन भी प जारी किये गए पासपोर्ट की संख्या को दरसाता है कितने वर्स में जारी किये गए पासपोर्ट की संख्या उनके अग्रामी वर्सों के जारी किये पासपोर्ट की तुलना में ज्यादा थे जैसे यहां पर पहले वर्स में दूसरे वर्स में ज्यादा था एक वर्स हो गय अगला question देखियेगा कहाए बारारेक छे देशों की जनसंक्या घनत दिखाता है जो population density होता दिखाता, जनसंक्या घनत को प्रतीवर किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संक्या के रूप में मापा जाता है यह सब सही बाते है there is a there is a there is a there little की जनसंख्या घनत का अनुपाद बता दो देश ए से देश एफ की जनसंख्या घनत का रेशियो बना दे देश एफ ए में कितना है पचास और देश एफ में कितना है डेड़ सो रेशियो बनाईए पचास एक के पचास और पचास तियां डेड़ सो एक अनुपाद तीन होगा आपसा नमबर D होगा आपसा नमबर D एक अनुपाती लास्ट कुश्चन 22 वा नमबर आ गया है आज की सेसन का यह यंद्ध हो जाएगा और इसको अच्छे से देख लिजे क्या है पाई चार्ट एक एक पाई चार्ट है ठीके पहला पाई चार्ट क्या बता रहा है ध्यान से देखिएगा किसी बेवसाय में चार भागी दारों दारा किये गए निवेस को लाक रुपे में दरसाता है जो इन्वेस्मेंट होता है पाई चार्ट दो प्रत्येक साज़दार द्वारा बेवसाय में किये गए ब्यवसाय के लिए किये गए कारे घंटों की संख्या में दिखाता है जैसे ये निवेश दिखाता है कि कितना उन लोगों ने निवेश कितना किया था अगर मालों 100% का निवेश होता है तो इनका 20% का योगदान, इनका 15, इनका 25, इनका 40% का योगदान है कारे कौन कितना करता है ये भी ध्यान से देखिएगा इसका कारे 17% रहता है अगर टोटल 100% कारे होता है इसका 17 इसका 33 इसका 25 इसका 25% कारे होता है अब इसने कहा कि एक कारोबार ने इस कारोबार ने 24 लाक रुपए का लाव अरजित किया कुल 24 लाक लाव आया कितना आया 24 ल जो निवेसक थे उनके अनुपात में चार भागिदारों के बीज विप्रित किया जाना है और बाकी आदा हिस्सा किये गए घंटों के अनुपात में D को मतलब यहाँ पर निवेसकों की तरफ जाएं और बाकी, बाकी मतलब 12 लाग जो हमारे पास किये गए कारे के अधार पर रुपए में बटवारा करते हैं तो D का हिस्सा कितना आता है देखो दो चीजे हैं जब कभी आप किसी व्यापार में निवेस करते हैं तो जिस रिस्पेक्ट में, जिस रेशियो में आप निवेस करते हैं उसी अनुपात में लाब बढ़ता है जैसे 12 लाग रुपए लाब हुआ है और डी का अगर हिस्सा सोचें तो डी ने कुल 20% का रहे 20% का निवेश किया है तो 20% अगर सीधा-सीधा 12 लाग का कर दें 20% तो 20 बटे 100 होगा 20-500 होता है 5-2-10, 2.4 लाग मिलेगा इसे कितना मिलेग जैसे हम जितना जादा समय हम हर्च करेंगे या जितना सादा समय कारी करेंगे उतना जादा हमको लाब राप्त होगा यहाँ पर जब समय की बात होती तो समय का जो रेसी प्रोकल होता हो डिसाइड करता है कि आपका हिस्सा क्या है ऐसे में हम मानते हैं जो डी वाला हिस्सा ह 17% है हमें मानते हैं कि जो 12,00,000 है न वो 100% के बराबर है 12,00,000,000 परसंट के बराबर और इसका है 17% तो 17% का हिस्सा क्या होगा इसमें चेंज हो जाता है इस बैटन में तो 12 गुड़े 17, 12 गुड़े 17, बटे क्या कर दो 100, तो 12-74 होता है 4, 12-12, 12-20, बटे कर दें 100, अर्था 2.04, यहाँ पर 2.04 मिला, वहाँ पर 2.04 मिला है, दोनों को जोड़िए, 2.04, 2.04, अर्था 4.44 लाक रुपए का लाव D को प्राप्त होगा, जो कि पहले यह आपसन में आपको दिया है, पहला आपसन इस प्रस्म का हले, इस तरह से इस सभी वाइस प्रस्म जो कि आपने देखा था, कि जो पेपर हुआ था आप लोगों का इवाला, ठीक हैं, यह पेपर आपका 27 जनवरी 2019 को सिप्टू में हुआ था, उसका पूरा सलूशन मैंने अच्छे से करा दिया है, अब आप लोग इसको अच्छे से त्यार कर लीजिए, रिवाइच कर लीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा, और अपने, मैंने जैसे आप से कहा था, अपनी मांक ज़रूर बदाएगा, अगर आपने करा था, तो इतने प्रस्न आप इसली कर ले रहे थे, कहां-कहां डाउ